अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बनकर तयार है और 22 जनवरी को इस मंदिर की प्रतिष्ठा समारोह की तयार यां भी पूरी कर ली गई है ऐसे में भगवान राम का मंदर बनना देश के लिए सौभाग्य है और इसके लिए पूरा भारत काफी उत्साहित है कुल्लू में भगवान रगुनात के छड़ी बरदार महिश्वर सिंग ने अपने संस्मरण को याद करते हुए कहा कि वे भी कुल्लू से अयोध्य के लिए विवादत धांच को गिराने के लिए निकले थी और उनके साथ संख के कुछ और कारिकेट भी मौजूद थे ऐसे में दिली से आगे चलते हुए उन्हें पुलिस ने गिरफतार कर लिया था और देवबंद में एक जेल में कैद कर लिया था जेल में कई अन्य रामभक्तों को भी कैद किया गया था सभी रामभक्त मिलकर रामचर रित्मानस का पाठ करती थी और करीब दस दिन तक उन्हें जेल में रहना पड़ा महेशुर सिंग ने कहा कि इस राममंदर के लिए हजारों देश भक्तों ने संखर्श किया और आज उनका संखर्श काम्याब हुआ है यह मेरा परम सौभाग्या है कि राम भगवान की कृप्रा से यह अबसर मुझे मिला है यह मेरे लिए बड़ी सौभाग्या की बात है कि और फिर अपने संग के परमुख यहां से यहां अभी अभी जिनोंने जिर्के कर कमलों द्वारा बेजा गया है लिखराज राना जी यह स्वयम यहां पधारे और इनके ही कर कमलों द्वारा मैंने अपने को जो है यह मिला है तो निशित रूप से जाने की त्यारी तो पहले ही है और मुझे एक अफसर बिलाएगा के बिलकुल निकट से राम लला के दर्शन होंगे अब नव निर्विद मूर्ती भी है और प्रानी मूर्ती भी वहां हैं अक्सर मैं जाता हूँ और जब भी यहां का कोई बड़ा अनुष्ठान होता था तब गया हूँ तब तब जाता था अयोध्या लेकिन राम जनम भूमी में उस पर भी गया था जब हम लोकसभा में थे तो उस मंदर के मैंने देखा था और यह भी मेरे को एक अफसर प्राप्त हुआ था कि जब हम उस कारेकरम में भी गय थे जब उसको धांचे को खाडने की बात थी तो यहां से भी मेरे मैं और मेरे साथ दो ऐसे बुजरू लोग भी थे एक तो राम सिंग जी के पिता जी और हरी राम जी और एक आपके कलयली से दिलू राम जी वो भी समके कारे करता थे दो उस्वत बृद्ध थे और मैं नौजवान था तो मैं दोनों आथों से पकड़कर इनको दिल्ली पहुंचाया और फिर दिल्ली से देवबन बे हम बेजे गया या हमको रच कर दिया गया था आपको बता दे कि भगवान रगुनात के छड़ी बरदार महेश्वर सेंग को भी राम मंदर प्राणपतिष्ठा समारोह के लिए निमंतरण मिला है और वे जाने की तैयारी भी कर रही हैं 18 जन्वरी को महेश्वर सेंग कुलू से निकलेंगे और रच्वन्डिगर से हवाई जोहाज के जर्ये लखनव पहुंचेंगे और 20 जन्वरी को अयोध्या पहुंच जाएंगे महेश्वर सेंग ने कारिक्रम का निमंतरण मिलने पर रामंद ड्रोस्ट का आभाड जताया है पंजाब केश्वी टीवी के लिए कुलू से मनमिंदर अरोडा की रेपोर्ट